Hello friends, hello and welcome to the channel. कैसे हैं आप लोग दोस्तों? आपका बहुत बहुत स्वागत है चैनल पे। और आप लोगों को वीडियोस जो एनर्जी वैम्पायर्स एंड जो other toxic relationship and toxic person से रिलेटेड जो वीडियोस मैं बना रही हूँ वो आपको बहुत अच्छे लगे। दैट्स uh, मतलब amazing. Thank you for that, thanks a lot इतने सपोर्ट के लिए। uh, मुझे पता है बहुत सारे लोग इन चीज़ों से गुजर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो मेरा वीडियो जो बनाने का पर्पज़ है वो यही है कि आप में लोगों में मैं थोड़ी सी अगर अवेयरनेस लेके आ पाऊँ, आप लोगों को थोड़ा सा जागृत कर पाऊँ कि देखिए अगर आप जिस चीज़ को आप लव समझ रहे हैं, शायद जिस चीज़ को आप लेके चलने की कोशिश कर रहे हैं, निभाने की कोशिश कर रहे हैं, and it is only one sided, so you must walk away. आपको निकल जाना चाहिए वहाँ से, क्योंकि आपकी एनर्जीज बहुत प्रीशियस हैं and you are very precious souls. Okay, तो इसलिए नहीं है कि किसी ToxicPerson को आप लाइफ टाइम सर्व करते रहें और सालों साल निकल जाने के बाद जब आपको होश आता है तो आपको पता लगे कि अब आपके हाथ में कुछ बचा ही नहीं। ठीक है, तो दोस्तों धन्यवाद आपका इतना अच्छा सपोर्ट और इतने अच्छे रिस्पांस के लिए। आ, मुझे बहुत अच्छा लगा कि बहुत से लोगों ने आ, इन वीडियोस को देख देखा। सबसे मेन बात यह है कि बहुत सारे लोगों ने इन वीडियोस को देखा, क्योंकि कहीं ना कहीं एक दो पॉइंट भी अगर किसी का मिल पाया और कोई कोई अगर एक या दो लेडी भी अगर गलत रिलेशनशिप से किसी वीडियो को देख के, मेरे किसी वीडियो से रेजोनेट करके या किसी भी तरह से अवेयरनेस लेके अगर वो एक गलत रिलेशनशिप को टाटा गुड बाय कह पाए, तो मैं समझूँगी कि मेरे चैनल का पर्पस जो है वो सॉल्व हो रहा है। मेरा चैनल बनाने का जो पर्पस था, मेरा चैनल पे जो काम वर्क करने का पर्पस था वो सॉल्व हो रहा है। दोस्तों बहुत ज़रूरी है किसी भटके हुए को राह दिखाना या किसी पर्सन को जो क्लियरली हमें दिख रहा है कि गलत राह पे जा रहा है उसको थोड़ा सा अगर हम गाइडेंस दे पाएँ और सही जगह पे उसको ला के अपनी लाइफ में खड़ा कर पाएँ, ताकि वो आगे अपनी लाइफ में ग्रो कर सके और अपनी चीज़ों को अपने लिए यूटिलाइज़ कर पाए। ओके, ये बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे इस वीडियो में जो मैं डिस्कशन आप लोगों से करना चाहती हूँ वो ये करना चाहती हूँ कि आ, <clears throat> आप में से कुछ लोगों ने पूछा है, जहाँ बात आ जाती है एनर्जी वैम्पायर्स की, ToxiC पीपल की, नार्सिसिस्ट की, तो कुछ लोगों ने कार्मिक्स वगैरह की, तो कुछ लोगों ने पूछा है कि मैम क्या ये लोग कभी सुधरते भी हैं लाइफ टाइम या ये लोग ऐसे ही रहने वाले हैं? आ, तो it means that you want to know कि अभी भी आपको ये जानना है कि क्या इनमें कुछ टाइप का सुधार आ सकता है या इनमें कुछ चेंजेस आ सकते हैं। तो शायद कुछ लोग शायद इस उम्मीद में पूछ रहे होंगे कि आगे चल के उनका रिलेशनशिप सुधरने के अगर कोई चांसेस हैं तो।
बट देखिए बहुत ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। अगर आप लोग रियल Twinflames हैं तो it is for sure कि वो पर्सन के अवेकनिंग होना ही होना है। आप वॉक अवे करेंगे, चाहे आप लोग जो है सेपरेट हो जाएंगे, बट वो पर्सन का अवेकनिंग होना ही होना है। बट अगर आप किसी टॉक्सिक पर्सन के साथ थे, if you were with a toxic person and karmic के साथ थे, आप नार्सिसिस्ट के साथ थे, आगे जाके आपका लाइफ बर्बाद होने वाली है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जवाब अब इस पर्सपेक्टिव से दे रही हूँ मैं, जहाँ एनर्जी वैम्पायर्स, नार्सिसिस्ट, कार्मिक्स वगैरह की बात हो रही है, ठीक है। यहाँ मैं ट्विन की बात नहीं कर रही हूँ, ठीक है दोस्तों। तो <clears throat> हाँ जी, आ, आपने जो सवाल पूछा कि क्या ये लोग कभी सुधरते हैं, तो sorry to say but never ever, कभी भी ये नहीं सुधरते। क्यों? उसका रीज़न है क्योंकि इनको लैक ऑफ इंसाइट होता है, ठीक है। इनका lack, they are unable to look into themselves inside, अंदर देखने की इनको आदत और अंदर देखने की इनको ज़रूरत फील नहीं होती, क्योंकि ये बाहरी वर्ल्ड में इतने ज़्यादा एंगेज्ड होते हैं कि इनको वो फुर्सत ही नहीं मिल पाती। इनको बेकार लगता है अपने अंदर झांकना, क्योंकि जब भी ये अपने अंदर झांकेंगे ये डर जाते हैं, ये खुद ही से डरते हैं, ठीक है। That is the reason कि इनको अलग-अलग सप्लाईज की ज़रूरत पड़ती है, so that they can approve them, okay. वो इनको अच्छा फील करा सकें, इनको सुपीरियर फील करा सकें, because इनको अंदर से इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स होता है, इनको अंदर से इंफीरियर फील होता है अपने आप के लिए। इनको पता है इन, इनका वो वर्थ नहीं है, इनको पता है that they hold no empathy, कि किसी तरह की एम्पैथेटिक क्वालिटीज़, किसी तरह की अच्छे क्वालिटीज़, हम्बलनेस इनके अंदर नहीं है, और ये इनको खुद भी पता होता है। But the thing is that their ego is supreme, मतलब इनके लिए इनका ईगो जो है वो सबसे ऊपर है, ठीक है। तो उसके आगे फिर इनको कुछ भी नहीं दिखता है। तो इनका सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन करने का हैबिट नहीं होती है, हमारी तरह इनको अंदर झांकने की आदत नहीं होती है, ठीक है। तो ये लोग नहीं इनके सुधरने के चांसेस होते हैं। बट हाँ, कर्मा हिट्स देम बैक, लेकिन कर्मा इनको हिट करता है, ठीक है। और इनकी हालत बहुत ज़्यादा मिजरेबल हो जाती है, वो मतलब बिलीव मी, इनकी बहुत बुरी हालत हो जाती है, बहुत बुरी आगे चल के। क्यों? क्योंकि इन्होंने कोई वर्क नहीं किया कभी खुद पे, कभी कोई इन्होंने अपनी इंट्यूशन डेवलप नहीं की, इंसाइट डेवलप नहीं की। देखिए, खुद पे काम करके कोई ज़रूरी नहीं है आपका ट्विन फ्लेम होना ही ज़रूरी है या आपका अवेकनिंग, स्पिरिचुअल अवेकनिंग ही आनी आपको ज़रूरी है। बहुत से लोग खुद को अपनी कमियों को यूँ भी दूर करना चाहते हैं, ठीक है, बट उसके लिए आपको अपने ईगो सेल्फ को साइड में रखना पड़ता है और अपनी कमी को स्वीकारना पड़ता है, ठीक है। खुद पे वर्क करने की पहली ही शर्त है कि पहले खुद को पहचानना पड़ता है। जो व्यक्ति खुद को पहचानने में ही असमर्थ हो तो फिर उनको उनका समय और उनका कर्म समझाता है, ठीक है। उनको वक्त समझाता है, वक्त के उनको कैसे समझाता है, कर्मा उनको कैसे वापस हिट करता है, ठीक है। इनकी मिजरेबल कंडीशन आपको अभी साल, दो साल, पाँच साल में देखने को नहीं मिलेगी, because अभी ये लोग अपने जो इनका जो चार्म है, इनकी जो because ये लोग बिल्कुल बाहर इतने ज़्यादा इनका पर्सनैलिटी को ये अपना करके रखते हैं, अच्छा से बना के रखते हैं कि इनको आप मतलब लोग नॉर्मल लोग इनको गेस भी नहीं कर पाते हैं कि ये असलियत में हैं क्या अंदर से, ठीक है। तो अब अभी जब तक इनका जवानी, इनका खूबसूरती और इनका चार्म काम आ रहा है इनके, तब तक तो इनका अच्छा टाइम चलता है, because they will get continuous supply from this और दैट. मतलब कोई भी uh, जो ये वो रैंडम लोग हैं उनसे इनको सप्लाई मिलती रहती है, चाहे दोस्ती के रूप में, चाहे uh, जो है जैसे ये लव बॉम्बिंग करते हैं तो सामने वाला इनसे बहुत ज़्यादा को डिपेंडेंट हो जाता है, तो इनको वो उस टाइप की सप्लाई मिलती रहती है। जब तक इनका चार्म, इनकी ब्यूटी, इनका जो है या आ, मतलब यूथ जो है इनका, वो इनका साथ दे रहा है। बट टाइम के साथ साथ जब इनकी उम्र ढलती है तो इनसे अकेला और कोई नहीं होता है, इनसे ज़्यादा अकेला और कोई नहीं होता है, ठीक है। क्योंकि इन्होंने किसी टाइप का रिलेशनशिप या किसी टाइप का लव तो डेवलप करने में बिलीव किया ही नहीं ना, तो रिलेशन तो इन्होंने डेवलप किया ही नहीं, कहीं पे रिलेशनशिप अपने बनाए ही नहीं, ठीक है। इनके रिलेशनशिप बड़े ऊपरी तौर पे हैं, इनके साथ जो जिन लोगों की बनती है, ये मत सोचिएगा कि वो इनके साथ बॉन्डिंग है उनकी, नहीं, ये इनके साथ उन्हीं लोगों की बनती है जो इन्हीं के जैसे हैं। लॉन्ग टर्म में इनके साथ जिन लोगों की आपको लगेगा ना कि बनती है, वो इन्हीं के जैसे होते हैं, वो इनसे भी जो है दो कदम आगे होते हैं, तो वो इनके साथ प्ले करके जाते हैं, ठीक है। जैसे ये प्ले करते हैं वैसे इनके साथ लोग प्ले करके जाते हैं, ठीक है। तो शेर को जब सवा शेर मिलता है, ठीक है, तब इनको रियलाइज़ होता है, अंदर तो रियलाइज़ होता है, बट ये भूल जाइए कि ये बाहर कभी भी एक्सेप्ट करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं। ये, ये आपको शो करेंगे कि ये मतलब जैसे मान लीजिए कि आपसे अलग हो गई है, है ना, तो आपने आपने किया है मूव ऑन, मान लीजिए आपने मूव ऑन कर लिया, ठीक है। यहाँ पे बताती हूँ आपको एक काम की बात। तो ये लोग इतने फेक पीपल हैं, इनकी ईगो इतनी बड़ी है और इनको इतना ज़्यादा हर्ट करती है वो चीज़ कि इन जैसे लोगों से मतलब how dare you, कैसे तुमने मूव ऑन कर लिया मुझसे, मेरे जैसी अमेजिंग पर्सनालिटी से। तो ये आपको हर मुलाकात में ये शो करने की कोशिश करेंगे, चाहे सोशल मीडिया के थ्रू, चाहे जब कभी आपसे मिलेंगे, they will अंदर से चाहिए कितना भी सफ़र कर रहे होंगे, कितने भी अकेले होंगे, बट ये आपको ऐसे दिखाएंगे कि इनकी लाइफ से मतलब आप जब गए हैं तो मतलब इनकी लाइफ में कितना सुकून आ गया है, इनकी लाइफ तो सुधर गई है। बल्कि क्योंकि ये आपको ये दिखाने की कोशिश करेंगे दैट आप कौन होते हैं मूव ऑन करने वाले, बल्कि तुम मेरी लाइफ से गए हो तो मेरी लाइफ सुधरी है, ठीक है। बट वो भूल जाइए, वो सब ऊपरी दिखावा है, अंदर ही अंदर इनकी आंखें, इनकी बातों का खोखलापन आपको बता देगा कि ये कितने अंदर से खोखले होते हैं, कितने अंदर से खाली होते हैं, ठीक है। तो इनके जो पार्टनर आपको दिखाई देंगे वो इन्हीं के जैसे होते हैं, या तो इनके जैसे होते हैं या इनकी सप्लाईज होते हैं जो टाइम टू टाइम चेंज होते रहते हैं, ठीक है। अब जैसे जैसे इनकी एज होती है, आ, मतलब ये एज भी छोड़ दीजिए, आज भी, आज भी अगर आपने इनसे मूव ऑन कर दिया, कोई Toxic पर्सन के साथ आप रिलेशन में थे और आपने मूव ऑन कर दिया, तो ये इतना अकेले हो जाते हैं। इन्होंने इनको, इन्होंने खुद ही को अपने आप को इतना अकेला करके रखा होता है, क्योंकि लव इन्होंने कभी किसी के साथ किया ही नहीं। ठीक है, सेल्फ लव की इनमें भयंकर कमी होती है। खुद खुद को देखना, खुद को ग्रो करना, खुद से बात करना या खुद के अंदर झांकना ये चाहते ही नहीं है। तो इनके अंदर सेल्फ लव की भयंकर कमी है, और जिस पर्सन के अंदर सेल्फ लव की कमी है वो क्या करेगा फिर, वो क्या करेगा, वो कुछ नहीं करेगा। वो सिर्फ अपनी ज़िंदगी को सुबह उठता है, एक दिन काटता है और रात को सोता है, बस इस पर्सन की लाइफ फिर ऐसे ही कटती है। उसके अंदर इनकी ना कोई ग्रोथ है। बिलीव मी, बिलीव मी, इनकी जितनी ग्रोथ होती है वो इनकी सप्लाईज पे बेस्ड होती है। इनकी सब बातें चोरी की हुई होती हैं, इनका सब जो है रोल प्ले होता है, मतलब इनकी लाइफ में कांस्टेंट एक रोल प्ले चलता रहता है, ठीक है। ये आप खुद फील करेंगे कि लोगों के सामने कुछ और होते हैं और आपके साथ अकेले में कुछ और होते हैं। तो it means they are playing roles ना, role of a good husband, role of a good boyfriend, role of a good son, daughter, जो भी, जो भी, ये कोई भी हो सकते हैं Toxic लोग तो, ठीक है। तो अधिकतर अब क्या होता है, जब ये इतना अकेले होते हैं, कंपनी इनको कोई देता नहीं है, ठीक है। इनके जो फ्लाइंग मंकीज़ या इनके जो लोग हैं जो आपको पार्टनर्स नज़र आते हैं, वो इनसे मतलब के लिए जुड़े हुए होते हैं। तो अपना अपना मतलब हुआ, ये सब लोग अपने अपने बॉक्सेस में बंद हो जाते हैं, ठीक है। इनका इनका एक ऐसा, मुझे तो ऐसा लगता है जैसे इन लोगों का कैबिन होता है एक, ठीक है, उस कैबिन में ये बंद हो जाते हैं, अपने अपने मोबाइल के साथ बंद हो जाएंगे। कुछ लोगों को एडिक्शन डेवलप हो जाते हैं तो वो अपना जो है अल्कोहल में अपना सुकून ढूंढते हैं, ठीक है। आ, कुछ लोगों को जो है eating disorders, other type of disorders इनको डेवलप हो जाते हैं, ठीक है। बट इतने सब के बावजूद भी, इतने सफरिंग के बावजूद भी, ठीक है, किसी भी तरह का एडिक्शन, इवन इनको मोबाइल का भी एडिक्शन हो जाएगा। आपको ये वो लोग हैं जो आपको रात रात भर मोबाइल करते हुए मिल सकते हैं। अ, इनकी हालत ख़राब होती रहेगी, बट ये अपने एडिक्शन को छोड़ नहीं पाते, इतना मजबूर होते हैं। आप और मैं जैसे लोग हैं, हमारे लिए अपनी हेल्थ प्रायोरिटी पे होती है, हमारे लिए हम खुद प्रायोरिटी पे होते हैं। तो अगर मान लीजिए हम लोग भी अपना मोबाइल देख रहे हैं और थोड़ा सा अगर आइज़ दर्द होने लगी या थकान होने लगी, तो हम, मतलब मेरे साथ तो यही होता है, मुझे मतलब मुझे लगता है कि हर इंसान जो खुद से प्यार करता है वो ऐसा ही होता होगा। तो हम लोग झट से जो चीज़ हमें नुकसान पहुंचा रही है हम उसको साइड में करेंगे और अपना कंफर्ट, अपना जो है हेल्थ पहले देखते हैं। लेकिन ये लोग उस टाइप से नहीं। मैंने खुद अपने साथ रहने वाले पर्सन को देखा है और पूरी तरह से ड्रेन, रात के दो बजे भी वो पर्सन मोबाइल लेके बैठा हुआ है, एक बजे भी मोबाइल लेके बैठा हुआ है, उनकी हालत ख़राब, आईज़ रेड हो रही हैं बुरी तरह से, समटाइम्स तो आईज़ में पानी आ रहा है, बट वो एक एडिक्शन है, देखते जाना है back to back, back to back, back to back, ठीक है। तो आ, इस टाइप के इनके एडिक्शन विकसित हो जाते हैं। अब आप बताइए कि जो इंसान इतनी सफरिंग में रह रहा है, बाहर वो कुछ भी सीन दिखाएगा, बाहर वो आपको दिखाएगा कि वो आपके बिना बल्कि उनकी लाइफ सुधर गई है, आपके बिना तो वो इतने खुश हैं, जब तक आप साथ थे तब तक उनकी लाइफ हेल्थ थी, आप ही वो रीज़न थे जिसकी वजह से उनकी लाइफ हेल्थ थी। आपको वो हमेशा ऐसा शो करेंगे, ठीक है, उस पर मत जाइए, ठीक है। आ, फिर है आ, तो बहुत मतलब आप उम्मीद नहीं, कम भी छोड़िए, कर ही नहीं सकते हैं इनमें ग्रोथ की उम्मीद, ठीक है। बहुत रेयर केसेस में ऐसा होता होगा कि ये लोग खुद के अंदर झांकें, अगर इनको कभी फुर्सत मिले तो, इनके जो फॉल्स ईगो, फॉल्स जो इनका सेल्फ है, उससे अगर इनको कभी फुर्सत मिले तो ये शायद अपने अंदर झांकें और तब शायद ये अपने लिए कुछ कर पाएँ। Otherwise there are no chances, ज़्यादातर लोगों के साथ नहीं होता है ऐसा, इनकी लाइफ उसी एक ढर्रे पे चलती है, ठीक है। तो अकेलापन, बस अकेलापन, अकेलापन और अकेलापन, यही इनकी नियति होती है। और इनका जैसे जैसे एजिंग होते जाती है इनकी बड़ी बुरी हालत हो जाती है, क्योंकि अब ये उस चार्म को भी यूज़ नहीं कर सकते, इनके पास वो भी नहीं है, ठीक है। इनके पास वो चीज़ नहीं है जिससे ये लोगों को आकर्षित कर लिया करते थे, आ, क्योंकि देखिए एक सर्टन एज के बाद तो, और अच्छा इनके साथ ये भी दिक्कत होती है कि आ, क्योंकि इनके पास वही एक हथियार था ना, आ, इनकी ब्यूटी, जवानी, ठीक है, तो खूबसूरती, चार्म जो इनका था, तो क्या होता है जैसे जैसे एजिंग होती है ये उसको भी एक्सेप्ट नहीं कर पाते।
ओके, ये उसको भी डिग्निफाइड तरीके से नहीं ले पाते। ए, एजिंग जैसे जैसे एज्ड होते जाएँगे और चिड़चिड़े और इनका बड़ा गंदा सा एटीट्यूड होता जाएगा। ठीक है, <clears throat> क्योंकि अब इनके वश में कुछ नहीं रहता ना। फैमिली मेंबर्स होते हैं, इनको पहचान नहीं लग पा पड़े होते हैं, ठीक है, जैसे पार्टनर्स होते हैं वो भी इनको पहचान गए होते हैं। तो अगर वो लोग फिज़िकली इनके साथ भी रह रहे हैं तो इनको अंदर से पता है वो इनको कोई कंपनी नहीं दे रहे, इनसे बात नहीं करना पसंद नहीं कर रहे, इनसे कट ऑफ रहते हैं, अपनी अपनी दुनिया में मस्त रहते हैं, अपनी लाइफ में अपनी ग्रोथ पे ध्यान दे रहे होते हैं। और ये इनके लिए सबसे बड़ी सफरिंग यही होती है, किसी को ग्रो करते हुए देखना, ठीक है, किसी को भी ग्रो करते हुए, because they are extreme jealous, extremely extreme level पे जेलस होते हैं ये लोग, ठीक है दोस्तों। तो <clears throat> यही इनकी सज़ा होती है, नहीं इनमें सुधार नहीं आता है, ठीक है। टेम्परेरी रिलेशंस होते हैं इनके, आ, इनके रिलेशंस कोई सॉलिड बेसिस पे नहीं होते हैं, टेम्परेरी, बहुत टेम्परेरी होते हैं। आ, वही लोग इनकी जो है बैंड बजा के जाते हैं, जिन पे ये, जिनके लिए इन्होंने आपको इग्नोर मारा होता है, क्योंकि ट्रायंगुलेशन करने की इनको आदत होती है ना, ट्रायंगल बनाने की, आपको इन्फीरियर दिखाने के लिए ये थर्ड पर्सन थर्ड पार्टी के साथ मिलके आपका ट्रायंगुलेशन करते हैं, बट वही थर्ड पार्टी इनके बड़े अच्छे से बैंड बजा के जाती है, ठीक है, क्योंकि जो वर्दी पर्सन था उसको इन्होंने वैल्यू नहीं किया, तो इनको वक्त जवाब देता है उस बात का, ठीक है दोस्तों। तो इनकी भी कहीं वैल्यू नहीं होती है। तो ये था वीडियो, वीडियो थोड़ा लंबा हो गया। Thank you so much, bye.